हेलो स्टूडेंट, मैं GUDDU SIR आप सभी का इस वीडियो में स्वागत करता हूं। स्टूडेंट, आज मैं आपके सामने कौन सा क्वेश्चन लेकर आया हूं, ये सामने आपके लिखा हुआ है, जो कि बीएससी पार्ट वन का है और सेमेस्टर वन का है। ठीक है, जो बीएससी प्रथम वर्ष के अगर आप स्टूडेंट हैं तो हमारा वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि इस जो है वीडियो में मैं आपको एक बहुत बेहतरीन जो है टॉपिक पढ़ाने वाला हूं। ठीक है, और एक्सरसाइज कौन से यहाँ पर आज स्टार्ट कर रहा हूँ, 3.1 स्टूडेंट स्टार्ट कर रहा हूँ। ठीक है, और ये जो आज हम पढ़ा रहे हैं, जो टॉपिक पढ़ा रहे हैं उसका नाम है, ठीक है, system of linear homogeneous and non homogeneous equation है। ठीक है, ये चैप्टर का नाम है। और ये देखिए मैं विनोद कुमार की बुक से पढ़ा रहा हूँ, इस बुक से पढ़ा रहा हूँ। ठीक है, बहरहाल यहाँ पर बुक का कोई इशू नहीं, आप किसी भी बुक से पढ़ सकते हो। केवल यहाँ पर क्या है, आपको मेथड आना चाहिए, बाकी बुक का कोई मतलब यहाँ पर नहीं है। ठीक है स्टूडेंट, तो चलिए क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन में लिखा क्या है। ठीक है, देखिए इस क्वेश्चन में देखिए यहाँ लिख, मैंने क्वेश्चन तो डायरेक्ट उतार दिया है, लेकिन इसमें क्या क्या रहा है उसको मैं पढ़ लेता हूँ जरा। यहाँ पर लिखा है solve the following system of equation using matrix method. ठीक है, तो देखिए आप जो है इस क्वेश्चन को आप कई तरीके से आप लगा सकते हो। आपने क्लास टेंथ में पढ़ा होगा, उसमें सॉरी ट्वेल्थ में पढ़ा है आपने, ठीक है, और वहां पर एक्स वाई जेड की वैल्यू जो निकाला है वो यहाँ पर लगा सकते हो। ठीक है, लेकिन अगर इसी क्वेश्चन को एक और भी मेथड हमारे पास है, ठीक है, कंसिस्टेंट और इनकंसिस्टेंट, उसका भी यूज करके लगा सकते हो। तो यहाँ दो तरीका है। देखिए कक्षा 12 में तो आपने एक्स वाई जेड, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, एक्स वाई जेड, ठीक है, उसको जो है क्या करते थे, मॉडुलस वगैरह एडजॉइंट वगैरह निकाल ले करके आप उसको लगाते थे। एक तो तरीका आपका ये हो गया, जो कि मैं अपने वीडियो में क्लास ट्वेल्थ की वीडियो में आप, आप मैंने बना करके अपने प्ले लिस्ट पे रख दिया। अगर आप उसको अभी तक ना देखे हो तो आप देख लीजिए, एक तरीका तो आपका वो हो जाएगा। दूसरा तरीका आज मैं आपको बता रहा हूं, उससे भी ज़्यादा बेहतरीन तरीका, क्योंकि वहां पर ज़्यादा काम करना पड़ता है और जो अभी तरीका मैं बताने जा रहा हूं इसमें आपको काम कम करना पड़ेगा। ठीक है, तो अब यहां पर ध्यान दीजिए, ये इक्वेशन लिखा है, इसे हम देखिए, हम इसे क्या कर सकते हैं। देखिए तो हम आपको लिख यहां लिखेंगे, ध्यान दीजिएगा, लिखेंगे given system, given system is equivalence to single matrix equation. ठीक है, तो ये हमारे पास में जो ये सिस्टम है, ठीक है, ये इक्विवेलेंट है किसके, सिंगल मैट्रिक इक्वेशन के। किसके, चलो बना के दिखाता हूं आपको। देखिए ध्यान दीजिएगा क्या है ये, इसके कह रहा हूं, जैसे यहां पर मैंने बनाया पहले, देखिए क्या है, x का कोफिशिएंट वन, y का कोफिशिएंट वन, z का कोफिशिएंट वन, तो मैं क्या लिख रहा हूं, वन वन वन। फिर यहां पर आ जाइए सेकेंड वाले में आ जाइए, देखिए टू फाइव सेवन, एक्स का कोफिशिएंट टू है, वाई का फाइव है, जेड का सेवन, तो यहां लिखा टू फाइव सेवन। और यहां पर स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, क्या इसमें कुछ नहीं तो वन होगा, यहां पर माइनस वन, तो क्या हो जाएगा टू वन माइनस वन, और ये आपका हो गया, ठीक है। और दूसरी चीज यहां पर ध्यान दीजिएगा, हम क्या लिखेंगे, एक्स वाई जेड, और इक्वल में क्या लिखेंगे, आपने इस तरह क्लास ट्वेल्थ में भी आपने पढ़ा है, नाइन यहाँ पर है फिफ्टी टू और यहाँ पर जीरो है, ठीक है। आर ये क्या है, A X equal to B के फॉर्म में है कि नहीं। तो मैंने क्या किया, यहाँ से सोल्यूशन मतलब शुरू कर दिया हूँ लगाना, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए ये क्वेश्चन था, मैं यहाँ से लगाना शुरू कर दिया हूँ। तो स्टूडेंट यहाँ तक तो एकदम अच्छे से बात समझ में आ गया होगा, ठीक है। और इसके बाद कुछ बातें और भी आपको मैं बताऊंगा, ठीक है, ताकि आपको जो है किसी भी प्रकार से कहीं भी समस्या ना हो। तो देखिए आप यहाँ तक तो आप अच्छे से लिख सकते हो, ठीक है। अब हम लिखेंगे क्या, आगमेंट इसका लिखेंगे, आगमेंटेड matrix. चलिए इसका बनाते हैं। देखिए मैं आज पहला नाम ले रहा हूं आगमेंटेड matrix, या लिख दे रहा हूं तब आप समझोगे। नाउ क्या लिखेंगे, आगमेंटेड matrix. अब आप सोच रहे होंगे कि आगमेंटेड matrix क्या है भाई, कुछ नहीं है भाई, ज्यादा कुछ नहीं करते। आगमेंटेड matrix में क्या होता है, हम क्या करते हैं, पहले ए को लिखते हैं, क्योंकि यहां पर देखिए ए की जगह ये है, एक लिखते हैं और यहां रेशियो लगा देते हैं या कामा लगा सकते हैं, दोनों काम है, चाहे आप रेशियो लगा दो चाहे कामा। यहां पर बी लिख देते हैं, ठीक है। ये हमारा क्या होता है, आगमेंटेड matrix होता है, ठीक है। और स्टूडेंट इसको लिखते कैसे हैं, ध्यान दीजिएगा, इसको लिखते कैसे हैं ध्यान दीजिए। ए की वैल्यू क्या है यहाँ पर, पहले देखो, पहले ए की पहले, चूंकि यहाँ पहले ए लिखा है तो पहले ए लिख लो। ए क्या है, वन टू टू, फिर क्या लिखा है वन फाइव वन हो गया। फिर क्या लिखा है स्टूडेंट देखिए वन सेवन माइनस वन हो गया। और स्टूडेंट फिर यहाँ लिखा है सच that लिखा है ना, या आप रेशियो भी बोल सकते हैं, कुछ भी आपके जो माइंड में आए आप समझिए, ठीक है। ये जो लिखा है इस साइन को यहाँ पर बना देंगे सभी के साथ में, ठीक है। देखो सभी में बना दिया। और उसके बाद क्या लिखा बी, तो बी में क्या लिखा है नाइन, फिर क्या लिखा है फिफ्टी टू, फिर लिखा है जीरो। तो स्टूडेंट इसको बोलते हैं आगमेंटेड matrix. तो इस तरीके से आप आगमेंटेड matrix बना सकते हो। अब स्टूडेंट चलिए ये बातें तो आपके एकदम अच्छे से माइंड में आ गया होगा। अब स्टूडेंट एक चीज़ और भी बता दें, <laughs> जैसे यही क्वेश्चन है, जैसे आपके पास यही क्वेश्चन दिया हो और आपसे कहे भाई इसमें आप क्या करो, आप जो है इसको सॉल्व करिए matrix जो है matrix का यूज करके। तो स्टूडेंट यहाँ पर कुछ हमारे पास इंपॉर्टेंट रूल हैं, ठीक है। क्या है इंपॉर्टेंट रूल है, वो इंपॉर्टेंट रूल सबसे पहले हम लोग समझेंगे, ठीक है। इंपॉर्टेंट रूल क्या है, अगर कोई भी देखिए हमारी बात समझिए, कोई भी सिस्टम क्या हो सकता है, ठीक है, कंसिस्टेंट हो सकता है, लेकिन कब? जब एक का रैंक ऑफ matrix और ये जो लिखे हैं ऑगमेंटेड जो matrix है उसका रैंक मतलब रैंक, अगर दोनों का रैंक बराबर हो जाए तो स्टूडेंट आप क्या बोलोगे उसको? कंसिस्टेंट बोलोगे। क्लियर हो गया होगा। लेकिन अगर दोनों, अब एक चीज और भी समझिए, कंसिस्टेंट में दो टाइप हैं, एक है यूनिक सोल्यूशन और एक है इनफाइनाइट सोल्यूशन। यूनिक में क्या होता है, हर चीज का एक एक आंसर होता है। यूनिक जैसे कहते हैं नहीं भाई आप यूनिक आदमी हो, यूनिक का मतलब आप जैसा कोई यहाँ पर नहीं है, मतलब आप सिंगल ही हो, तो वो चीज यूनिक है। जैसे यक्स का केवल एक ही वैल्यू निकला है तो इसका मतलब यक्स क्या है, यूनिक। ठीक है, यक्स बराबर जैसे हो गया, यक्स बराबर वन आ जाए, यक्स बराबर टू आ जाए, यक्स बराबर थ्री आ जाए, तो यक्स के कई मान हो गए ना यहाँ पर, तो इसका मतलब यक्स यहाँ पर यूनिक नहीं है। क्लियर हो गया होगा। लेकिन अगर यक्स का केवल एक ही वैल्यू कोई पता आपको मिले तो वो यक्स क्या होगा, उस वैल्यू के लिए यूनिक सोल्यूशन है। क्लियर हो रहा है नहीं? तो यहाँ पर स्टूडेंट देखिए यूनिक सोल्यूशन कब होता है। यूनिक सोल्यूशन यहाँ पर देखिए, जब हम बता रहे हैं आपको, जब जो ऑगमेंटेड matrix है उसका रैंक और ए का रैंक, ठीक है, ये दोनों बराबर हो और साथ में एन के बराबर हो। एन क्या है यहाँ पर, नंबर ऑफ अननोन। अब नंबर ऑफ अननोन क्या है स्टूडेंट, यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, X Y Z, that is what, number of unknown. Clear हो गया नहीं हो गया? तो ये बातें मैंने आपको बताई। दूसरी चीज यहाँ पर देखिए, कभी भी जैसे आप क्या हो गया, इनफाइनाइट सोल्यूशन क्या है, इनफाइनाइट में क्या होता है, बहुत सारे सोल्यूशन होते हैं, ठीक है, अनंत तक सोल्यूशन चले जाते हैं, तो वो क्या है, इनफाइनाइट सोल्यूशन वहां पर होता है। देखिए वो कैसे होता है, देखिए स्टूडेंट, जैसे देखिए ए रेशियो बी, ठीक है, इसका जो रैंक हो वही रैंक किसका हो, इसका हो ए का, ठीक है, माने ऑगमेंटेड matrix का जो रेशियो हो वही रेशियो, सॉरी जो वैल्यू हो ऑगमेंटेड matrix का, मतलब जो रैंक हो वही रैंक किसका हो, ए का रैंक हो, और वो रैंक क्या हो, अननोन नंबर से, नंबर ऑफ अननोन एन से क्या हो जाए, वो छोटा हो जाए, तो वहां पर आप क्या बोलोगे, इनफाइनाइट सोल्यूशन आप बोल दोगे। लेकिन स्टूडेंट क्या हो जाए कभी कभी, जैसे इनकंसिस्टेंट कब होता है, जब ऑगमेंटेड matrix का रैंक और ए का रैंक दोनों का रैंक आपस में बराबर ना हो, तो ऐसी दशा में क्या हो जाता है स्टूडेंट, ये जो है इनकंसिस्टेंट होता है, और वहां पर अगर हम सोल्यूशन की बात करें तो नो सोल्यूशन हो जाएगा। तो चलिए इस जो है इसी पर <clears throat> हम जो है क्वेश्चन जो लगाएंगे इस पे लगाएंगे ज़्यादा बेटर होगा। क्यों बेटर होगा? क्योंकि यहाँ पर काम कम करना पड़ेगा। अगर आप दूसरे से लगाओगे जो ट्वेल्थ वाले में है तो उससे लगाओगे, क्योंकि यहाँ पर तो कह रहा है सॉल्व कर दीजिए, ठीक है, तो, तो कोई बात नहीं है, आप वहाँ पर कक्षा 12 का लगा कर तो लगा दोगे। लेकिन अभी इसी में चूंकि मैं चाह रहा हूँ कि एक ही तरीके से सारे क्वेश्चन आपका लग जाए, ठीक है, इसलिए मैं प्रेफर करूंगा कि आप इसी से लगाओ, ज़्यादा बेटर है, ठीक है, कंसिस्टेंट और इनकंसिस्टेंट है। अब जैसे मान लीजिए कि जो है इसमें आपको क्या नहीं करना पड़ेगा, आपको जैसे यहाँ पर आपको कोफैक्टर नहीं निकालना पड़ेगा, बिना कोफैक्टर के काम होगा, ठीक है। आपको यहाँ पर मॉडुलस नहीं निकालना पड़ेगा, मॉड की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो इसीलिए बता रहा हूँ आपको यहाँ पर इन्वर्स नहीं निकालना पड़ेगा, आपको ज़्यादा यहाँ पर वर्क नहीं करना पड़ेगा। तो देखिए कैसे मैं कह रहा हूँ, आप यहाँ पर समझिए। जैसे ये चीज़ हमारे पास हो गया, अब स्टूडेंट हम क्या करेंगे, इसको इसको हम एकलेन फॉर्म में बनाएंगे। एकलेन फॉर्म क्या होता है आप समझ, आपको हम जो अपने प्रीवियस वीडियो में आपको बता भी चुके हैं। बहरहाल मैं इसे शॉर्ट में आपको बता देता हूं। जैसे आपके पास कोई matrix है, ये थ्री क्रॉस थ्री का ही मान लीजिए ले ले रहा हूं। जैसे लिखा है, कुछ भी लिखा है, वन थ्री फाइव लिखा है, यहाँ जीरो लिखा है, यहाँ पर क्या नाम है वन लिखा है, यहाँ पर टू लिखा है, यहाँ जीरो लिखा है, यहाँ जीरो लिखा है, यहाँ पर वन लिखा है। तो स्टूडेंट ये कैसा फॉर्म है, एकलेन फॉर्म है, क्योंकि जो यहाँ पर लिखा होता है, देखिए हमारी बात समझो, जैसे इसमें कोई भी जीरो है, नॉन जीरो है, ठीक है, ये नॉन जीरो रो है। अब यहाँ पर एक जीरो है, यहाँ पर दो जीरो है। और सबसे बड़ी बात ये एक चीज़ है कि जो यहाँ पर जीरो देख रहे हो, इसके ऊपर देखिए, इससे एक बड़ा है ये, ठीक है, यहाँ जीरो देख रहे हो, इसके ऊपर देखिए ये इससे एक ये बड़ा है। तो स्टूडेंट ये कंडीशन होता है आप जल्दी से पहचानने का भी, ठीक है। तो ये एकलेन फॉर्म है, क्लियर हो गया नहीं हो गया? चलिए ठीक, कोई बात नहीं है। तो यहाँ पर स्टूडेंट हम क्या करने वाले हैं आप समझिएगा, इसको मैं एकलेन फॉर्म में कन्वर्ट करूंगा और कन्वर्ट करके इसका रैंक निकालूंगा। अगर स्टूडेंट इसका रैंक आप निकाल ले गए तो जान लीजिए बाकी काम आपका ओके हो गया। तो मैंने बताया स्टूडेंट, कभी भी कोई matrix, जैसे आप यहां पर देखो, ये अगर मैं बात करूं पूरे के तो वन टू थ्री है, ठीक है स्टूडेंट, यहां पर ध्यान दीजिएगा। देखिए तो इसमें मैंने बताया कभी आपको थ्री रो मिल जाए तो स्टूडेंट हम क्या करते हैं, पहली लाइन जैसे खींच दिया मान लीजिए, तो हम ये देखते हैं कि ये वन के बराबर हो, जो कि मैं पहले अपने सभी वीडियो में बता रहा हूं। अगर आप इस वीडियो पे नए हैं तो पहले तो आप जा करके मेरे जो है जो इसके प्रीवियस में जो वीडियो बना है उसको देख लें, ताकि ये क्वेश्चन समझने में आपको कोई दिक्कत ना हो, ठीक है स्टूडेंट। तो अब यहाँ पर स्टूडेंट करना क्या है, देखिए यहाँ पर तो वन देखते हैं, वो लीडिंग नंबर, तो हमारा वन यहाँ पर लीडिंग नंबर है, चलिए एक काम तो हो गया। दूसरी चीज स्टूडेंट क्या होता है, इसको और इसको हम जीरो बनाने की कोशिश करते हैं फिर, तो स्टूडेंट देखिए जीरो बन जाएगा। कैसे बनेगा, देखिए ये इसको मैं जीरो बनाना चाह रहा हूं, पहले इसको बनाएंगे इसको, तो स्टूडेंट ये जीरो कब बनेगा, जब इसमें से हम इसको क्या करेंगे, बोलो बताओ, जब इस ये जीरो कब हो सकता है, जब इसमें से इसको हम सब्ट्रैक्ट करें लेकिन टू से मल्टीप्लाई करके, क्योंकि टू से वन जाएगा तो वन बचेगा, क्या बचेगा, वन बचेगा। लेकिन स्टूडेंट अगर मैं इस पूरे रो में अगर टू से मल्टीप्लाई कर दूं तो स्टूडेंट यही चीज़ क्या हो जाएगा, टू वन जा टू हो जाएगा, और टू से टू जब जाएगा तो ये वाली वैल्यू जीरो हो जाएगी। तो इसका मतलब हम काम किसमें कर रहे हैं, देखिए अभी इसके जो है इसके बराबर तो यह है, अब जो अब आगे लगाने जा रहे हैं वो इसके इक्विवेलेंट होगा। तो चलिए यहाँ पर पहले लिखता हूँ, are to में हम वर्क करने जा रहे हैं तो लिखेंगे R two is replaced by R two. हमने बताया जो यहाँ लिखो वही बच्चा यहाँ पे लिख दो, ठीक है, माइनस, अब स्टूडेंट क्या करोगे, आर वन को सब्ट्रैक्ट करोगे लेकिन टू से मल्टीप्लाई करके, बात समझ में आ गया होगा। टू से फायदा है क्या है कि भाई जैसे टू से मल्टीप्लाई यहाँ पर कर देंगे तो टू यहाँ भी आ गया, टू यहाँ भी आ गया, टू से टू जाएगा जीरो हो जाएगा। दूसरी चीज़ यहाँ पर स्टूडेंट इसको भी जीरो करना है, तो स्टूडेंट यहाँ क्या लिखेंगे, आर थ्री लिखेंगे। क्या लिखेंगे, आर थ्री। तो स्टूडेंट आर थ्री तो लिखा, तो आर थ्री माइनस यहाँ भी वही करते रहा हूँ टू आर वन, क्यों, क्योंकि यहाँ टू है, ऊपर आर वन में टू से मल्टीप्लाई करके अगर इसमें से सब्ट्रैक्ट कर, कर देंगे आर थ्री से तो ये भी जीरो हो जाएगा। तो बस काम आपका कंप्लीट हो गया। अब आपको कुछ सोचना नहीं है, तो बिल्कुल आप जो है अब यहाँ पर लिखोगे आप, ठीक है। तो आप कैसे लिखोगे इसको भी आप थोड़ा सा यहाँ पर समझ लीजिए, ठीक है। तो अब स्टूडेंट यहाँ पर करोगे क्या, इसको चाहो तो मिटा दूं, ठीक है, कोई यहाँ पर ज़्यादा आवश्यकता नहीं, आप वैसे भी देख रहे हो, समझ, समझ रहे होंगे इसमें। तो स्टूडेंट क्या होगा, ये इक्विवेलेंट बनाए हमने, ठीक है। और उसके पश्चात देखिए स्टूडेंट, मैं यहाँ पर न लिख करके थोड़ा और नीचे से लिख दूंगा तो ज़्यादा अच्छा लगेगा देखने में भी और काम भी आपका हो जाएगा। देखिए इसके इक्विवेलेंट, इसके इक्विवेलेंट ये बना, मतलब ये जो लिखा है इसके इक्विवेलेंट। तो स्टूडेंट यहाँ पर क्या कह रहा है कि आर टू और आर थ्री में काम हो रहा है। तो जब are to और आर थ्री में काम हो रहा है तो हम आर वन को तो ऐसे लिख देंगे, ठीक है, वन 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 और यहाँ पर क्या है, नाइन है, ठीक है। और are to में क्या करना पड़ेगा, पहले तो ऊपर वाले पूरे में टू से मल्टीप्लाई करो, तो उसके बाद देखिए तो टू से मल्टीप्लाई करेंगे टू आएगा, टू आएगा, टू आएगा, टू नाइन जा एटीन आ गया। अब स्टूडेंट क्या करना पड़ेगा, अब are to से इसको सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो चलिए टू से टू जाएगा स्टूडेंट, कितना आएगा, जीरो। फिर स्टूडेंट आगे जाए फाइव से टू जाएगा तो स्टूडेंट यहाँ आएगा थ्री। अब स्टूडेंट आगे बढ़ते हैं, सेवन से टू जाएगा तो स्टूडेंट यहाँ पर आ जाएगा फाइव, और रेशियो है, रेशियो लगा दीजिए, फिफ्टी टू से एटीन जाएगा। नहीं सब्ट्रैक्ट कर रहा हो तो आप यहाँ कर लीजिए एटीन, भाई एक कैरी लोगे हो जाएगा ट्वेल्व, अब ट्वेल्व से एट जाएगा तो फोर बचेगा, ठीक है, और यहाँ पर बचा फोर, फोर से वन जाएगा तो थ्री, तो स्टूडेंट ये आपका हो जाएगा थर्टी फोर, ठीक है। तो यहाँ तक तो आपके माइंड में एकदम अच्छे से बात आ गई होगी। फिर क्या कह रहा है स्टूडेंट, कह रहा है आर थ्री में से टू आर वन को सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, तो टू आर वन तो सबसे ऊपर लाइन लिखा है कि नहीं लिखा है, अब आर थ्री ये लाइन है तो क्या करोगे, टू से टू जाएगा तो स्टूडेंट ये आपका जीरो हो जाएगा, वन से देखिए टू जाएगा तो स्टूडेंट आपका ये माइनस का वन बन जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए स्टूडेंट, देखिए ध्यान दीजिएगा, अब माइनस वन से माइनस टू जाएगा तो स्टूडेंट यहाँ पर माइनस का थ्री आ जाएगा, और जीरो से स्टूडेंट एट्टीन जाएगा तो माइनस का एट्टीन हो जाएगा स्टूडेंट, ठीक। तो यहाँ तक उम्मीद कर रहा हूँ ये बातें आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी। अब स्टूडेंट मैं एक चीज़ और देख रहा हूँ कि एकलन फॉर्म में बनाना है, तो अगर स्टूडेंट इसको ही दोनों को आपस में चेंज कर दें तो एकलन फॉर्म अच्छा आसानी से बन सकता है। देखिए ध्यान दीजिएगा कैसे, ध्यान दीजिएगा इस चीज़ का विशेष रूप से, ठीक है। क्या कर रहा हूं मैं, यहाँ पर आर थ्री जो लिखा है, ठीक है, are to और आर थ्री में आपस में इंटरचेंज कर दे रहा हूँ, are to को और आर थ्री को। तो अगर इंटरचेंज करेंगे स्टूडेंट तो देखिए यहाँ पर क्या आएगा, ठीक है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, आर वन में तो कोई चेंजिंग हो नहीं रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, लाइन खींच दो, हो सकता है कि कहीं आपको कंफ्यूजन हो जाए कि कौन लाइन किधर का है। तो स्टूडेंट अब यहाँ पर देखिए क्या होगा, आर वन तो आपका वही रहेगा, वन वन, ये रेशियो आपका ये इतना लिखा है, ठीक है, और इन दोनों को चेंज कर दो तो are to की जगह मैं क्या लिख रहा हूँ, आर थ्री वाली लाइन क्या लिख रहा हूँ, जीरो माइनस का वन, यहाँ पर माइनस थ्री लिखा है और यहाँ पर माइनस का एटीन लिखा है। अब स्टूडेंट आगे देखते हैं यहाँ पर क्या है, ध्यान दीजिएगा। अब इसको क्या करेंगे, नीचे ला रहा हूँ तो यहाँ पर आ जाएगा थ्री आ गया, ओ सॉरी जीरो आ जाएगा, फिर क्या आएगा थ्री आ गया, फिर क्या आ जाएगा यहाँ पर आ गया फाइव आ गया और यहाँ पर थर्टी फोर आ गया। तो स्टूडेंट ये आपका जा करके बन गया। अब स्टूडेंट हम इसके बाद क्या करेंगे, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, इसमें बिल्कुल माइंड लगाने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ पर हम आर थ्री में देखते हैं इसमें क्या है, तो आर थ्री में हम काम करेंगे, आर थ्री, ठीक है। तो आर थ्री में हम इसको जीरो बनाना चाहते हैं इसको, तो देखिए एक फॉर्म बन जाएगा ताकि, तो स्टूडेंट आप क्या करोगे, जो यहाँ लिखते हो वही चीज़ आप यहाँ भी लिखते हो। और स्टूडेंट अगर इसमें जो है हम ऊपर वाले को इसको जोड़ दें लेकिन थ्री से मल्टीप्लाई करके, तो स्टूडेंट ये जीरो हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जब वन में माइनस थ्री मतलब थ्री से मल्टीप्लाई करोगे तो ये माइनस का थ्री हो जाएगा और प्लस थ्री में माइनस थ्री अगर जुड़ जाएगा स्टूडेंट तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए बच्चों, अब आगे देखिए क्या करेंगे, यहाँ पर ज़्यादा कुछ नहीं भाई, आर वन में कोई काम तो कर नहीं रहे हैं, ठीक है, चलिए कोई बात नहीं है। अब यहाँ are to में देख लीजिए क्या जीरो है, ठीक है, माइनस वन है, माइनस का थ्री है और यहाँ पर एटीन लिखा हुआ है, ठीक है स्टूडेंट। उसके बाद स्टूडेंट यहाँ पर ध्यान दीजिएगा क्या कर रहे हैं हम, यहाँ पर देखिए क्या है, यहाँ पर लिखा है जीरो, ठीक है भाई। देखिए आप थ्री से मल्टीप्लाई पहले कर लो, इसमें उसमें किसमें करना थ्री से, जब इसमें थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, थ्री जीरो जा जीरो माइनस थ्री और माइनस थ्री थ्री जा नाइन, और यहाँ पर स्टूडेंट क्या आ जाएगा और थ्री, हाँ अब थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टी फोर हो जाएगा। तो चलिए एक काम करते हैं, अब सब्ट्रैक्ट करते हैं। तो पहले से पहला सब्ट्रैक्ट करेंगे, जोड़ेंगे तो जोड़ेंगे तो स्टूडेंट क्या हो जाएगा, देखिए ध्यान दीजिएगा, ये आपका जीरो हो जाएगा। थ्री में माइनस थ्री जुड़ेगा स्टूडेंट तो आपका ये भी जीरो हो गया। फाइव में अगर माइनस का नाइन जुड़ेगा तो स्टूडेंट माइनस का फोर हो जाएगा। और स्टूडेंट इसमें अगर हम इसको जोड़ देंगे तो क्या आएगा, फिफ्टी फोर में से थर्टी फोर से फिफ्टी फोर तो जाएगा नहीं, तो हम क्या करेंगे उल्टा सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो स्टूडेंट यहाँ पर क्या बचेगा, जीरो और यहाँ पर टू बच गया। तो स्टूडेंट क्या आ जाएगा, माइनस यहाँ पर आ जाएगा, माइनस का ट्वेंटी आ गया। तो स्टूडेंट ये हमारा जाकर के कंप्लीट हुआ। अब स्टूडेंट चलिए यहाँ तक तो हम लोग अच्छे समझ चुके हैं, कुछ नहीं करना है। अब ये क्या है, इट इज एक्लेन फॉर्म, ठीक है। तो ये क्या है स्टूडेंट, हमारा एक्लेन फॉर्म में हो गया। तो अगर यहाँ पर बात करूं मैं हेयर रैंक ऑफ मैट्रिक्स की, ठीक है, तो यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पर मिटा मिटा के लिखता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाइए।
तो यहाँ पर स्टूडेंट अब ध्यान दीजिएगा, हम यहाँ पर क्या लिखने जा रहे हैं। देखिए तो अब यहाँ पर ये नीचे ही लिख दे रहा हूँ। अब अगर रैंक हम निकालें किसकी, देखिए ये एक्लन फॉर्म हो गया, तो इसीलिए क्या लिखेंगे, रैंक लिख रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर लिख रहा हूँ रैंक ऑफ ए बी, ठीक है, इसका ए बी का रैंक। तो स्टूडेंट इसका रैंक कितना आएगा भाई, नॉन जीरो रो तो आपका मतलब जीरो रो तो कोई आया नहीं है, तो इसका रैंक जो होगा स्टूडेंट वो थ्री आएगा। और अगर मैं बात करूं एक चीज़ और, देखिए इसका रैंक कितना आ गया, थ्री आ गया ना इसमें। और अगर मैं रैंक की बात, अच्छा एक चीज़ और भी देखो स्टूडेंट, अगर ये जैसे है तो अगर मैं इसको, इसको ढक दूं, इस, इसको बी वाले को, तो देख रहा हूं ए वाला बच्चा केवल, ये ए ही, ए ही तो था ये कि नहीं, ए वाला पोर्शन जो यहाँ पर है, ये वाला पोर्शन देख रहा हूँ ना, यही यही पोर्शन तो है इतना। अगर मैं इसको बी वाले पार्ट को ढक दूँ तो, तो देखो स्टूडेंट इसमें कोई भी रो ऐसा नहीं कि पूरी तरीके जीरो जाए। तो अब यहाँ पर मैं क्या देख रहा हूँ कि जो आपका ए है, जो आपका ए है, ठीक है, इसका भी, इसका भी जो रैंक है, ठीक है स्टूडेंट, इसका भी जो रैंक है वो भी थ्री आ गया। अब चलिए देखिए दोनों का रैंक बराबर हो गया। कहने का तात्पर्य क्या हुआ, हेयर, हेयर, ठीक है, इसका रैंक ए बी का, ठीक है, बराबर किसके रैंक के बताओ, ए के बराबर है, तो दोनों का रैंक बराबर हो गया। चलिए कोई बात नहीं है। और एक चीज यहां पर और भी देखिए स्टूडेंट, ये तो बराबर है ही है, और क्या चीज बराबर इसमें दिया है स्टूडेंट, देखिए ध्यान दीजिएगा, इसमें जो अननोन नंबर है, नंबर ऑफ अननोन, वो कित, वो भी क्या है, ठीक है, तो यहां पर क्या लिखेंगे, नंबर ऑफ, नंबर ऑफ, या यहीं लिख दे रहा हूं, पहले इससे पहले लिख देता हूं तो ज्यादा सही रहेगा, number of unknown number, unknown, ठीक है, वो कितना स्टूडेंट, वो भी थ्री है। आप देख लीजिए भाई कि कैसे थ्री जान लिया, एक्स वाई जेड, यहां पर तीन है ना अक्षर, that is, है, समझ गए ना पूरी बात। तो कुल मिलाकर के देखिए तीनों चीज बराबर हो गए। देखिए तीनों चीज आप कौन कौन बराबर हुआ है, इसलिए यहां पर बराबर हुआ है ए बी, ठीक है, इसका रैंक और ए का रैंक, और किसके बराबर है ये, ये है number of, number of unknown, unknown number, ठीक है, तीनों आपस में बराबर हैं, ठीक है स्टूडेंट। अगर तीनों आपस में बराबर हैं तो स्टूडेंट आप क्या जानते हो, आप ये जानते हो कि यहां पर क्या होगा, यूनिक सोल्यूशन हो जाएगा। इसलिए क्या हो जाएगा यहां पर, यूनिक, यूनिक सोल्यूशन हो जाएगा। और जब यूनिक सोल्यूशन हो जाएगा तो स्टूडेंट इसे क्या लिखा जा सकता है, देखिए ध्यान दीजिएगा, तब हम इसे क्या लिखेंगे, it can be written as, इसलिए हम इसको क्या लिख सकते हैं, ध्यान दीजिएगा, x plus y plus z equal to nine लिख सकते हैं। स्टूडेंट इसको क्या लिख सकते हैं, देखिए एक्स की जगह जीरो हो गया, यहाँ पर माइनस वाई है और यहाँ पर माइनस थ्री जेड और इक्वल टू माइनस का एटीन है। आगे देखिए स्टूडेंट क्या लिखा है, यक्स जीरो है, वाई जीरो है, जेड बचा है यहाँ पर स्टूडेंट, तो minus four Z equal to minus का ट्वेंटी है। तो स्टूडेंट देखिए आपके ये तीनों क्वेश्चन मिल गए। अब चलिए स्टूडेंट हम इस तीनों क्वेश्चन को क्या करेंगे, सॉल्व करते हैं। इसको वन नंबर बना लिया, इसको टू नंबर बना लिया और इसको थ्री नंबर बना लिया। स्टूडेंट ये matrix फॉर्म ही है, ठीक है। आप ये ना सोचो कि जो है यहाँ पर तो इससे कर रहे हैं, क्योंकि आपने matrix का इस्तेमाल करके यहाँ तक पहुंचे हो। तो देखिए यहाँ पर आपको बाकी चीज़ों से आपको बचना हो गया, आप बच भी गए हो। तो आप क्या करोगे, यहाँ लिखोगे from three, from three, three वाला लो, तो minus four Z equal to minus twenty है, तो फोर फाइव जा, तो स्टूडेंट जेड की वैल्यू कितना आ गया, फाइव आ गया। अब इसको क्या करोगे, उठा के कहाँ रखोगे स्टूडेंट, बोलो आप टू में रख दीजिए। तो यहाँ लिख दीजिए स्टूडेंट इधर, ठीक है, या इधर ही लिख देता हूँ इधर, ठीक है, इस साइड में फ्रॉम टू। टू में क्या है, टू में क्या देख रहा हूँ कि यहाँ लिखा है माइनस वाई और माइनस थ्री और जेड की जगह क्या लिखा है स्टूडेंट, देखिए यहाँ पर वैल्यू हमारे पास है फाइव है और यहाँ पर है माइनस का एट्टीन। तो देखिए यहाँ पर कुछ भी नहीं कर रहे हैं हम लोग, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा माइनस वाई और फाइव थ्री जा माइनस का फिफ्टीन इक्वल टू माइनस का एटीन। अब ये उधर जाएगा तो माइनस वाई इक्वल टू क्या जाएगा फिफ्टीन माइनस का एटीन और यहाँ पर कितना आ जाएगा स्टूडेंट माइनस का थ्री, तो वाई इक्वल टू आ जाएगा स्टूडेंट थ्री आ जाएगा। तो स्टूडेंट देखिए हमारा काम कहाँ तक पहुंच गया, हमने एक्स की वैल्यू निकाल लिया, वाई की वैल्यू निकाल, वो सॉरी वाई की निकाल लिया, जेड की निकाल लिया। आप दोनों की वैल्यू उठा करके कहाँ रखेंगे वन में, तो यहाँ लिखेंगे फ्रॉम फर्स्ट, तो फर्स्ट में क्या एक्स और वाई की जगह कितना निकला थ्री और जेड की जगह फाइव निकला है इक्वल टू नाइन। तो स्टूडेंट यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा एक्स और फाइव थ्री, देखिए फाइव थ्री एट हो जाएगा, एट इक्वल टू नाइन, तो एक्स इक्वल टू क्या आएगा nine minus eight equal to one. तो स्टूडेंट कुल मिलाकर के यहाँ पर वैल्यू निकल आया। तो अब यहाँ पर देखिए जगह नहीं है तो इसको मैं मिटा देता हूँ, ठीक है, इसीलिए क्या हो जाएगा देखिए ध्यान दीजिएगा student, now therefore therefore x equal to कितना आ गया वन आ गया, वाई इक्वल टू आ गया थ्री और जेड इक्वल टू आ गया फाइव। तो स्टूडेंट इस प्रकार से देखिए मैंने एक्स वाई जेड की वैल्यू भी निकाल लिया और स्टूडेंट मैं इसी के साथ में एक जो है बहुत बड़ा काम कर लिया। कौन सा काम कर लिया, काम ये कर लिया कि मुझे ये पता लग गया कि ये क्या है, इट इज कंसिस्टेंट, ठीक है। तो गिवन जो सिस्टम है वो क्या हो गया, कंसिस्टेंट है। तो आप लिख सकते हो यहां पर, ठीक है, आप क्या लिखोगे, आप लिखोगे इतना बराबर हो गया, इसलिए गिवन सिस्टम is क्या होगा, consistent, consistent and unique solution, ठीक है, कंसिस्टेंट है और उसमें क्या है, यूनिक सोल्यूशन हो गया। चलिए ठीक है, ये बातें आपके माइंड में अच्छे से आ गया। अच्छा, अब यूनिक सोल्यूशन कैसे कहा, क्योंकि देखिए x की भी एक ही वैल्यू निकला, y की भी एक ही वैल्यू निकला, z की भी एक ही वैल्यू निकला, एक से ज़्यादा वैल्यू नहीं निकल पाया। तो उम्मीद कर रहा हूँ ये बातें आपको अच्छे समझ में आ गई होंगी, और अगर समझ में आ गई हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें और बेल आइकन के बटन को अवश्य दबा दें ताकि मैं बीएससी के वीडियो लगातार बनाता रहूँ। ठीक है स्टूडेंट, तो अब यहाँ पर स्टूडेंट देखिए, और इससे अपने दोस्तों में भी शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जो है इसका लाभ मिल जाए। ये स्टूडेंट मैं आपको पहले बता दिया हूँ, विनोद कुमार की बुक से बना रहा हूँ, ठीक है। और ये जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अगर आप जो है सेमेस्टर वन के स्टूडेंट हैं तो आपके लिए तो बहुत, और इंजीनियरिंग के लिए है तो इंजीनियरिंग के स्टूडेंट जो हैं उनके लिए भी ये बहुत दमदार चीज़ है। तो स्टूडेंट देखिए, इससे लगाने से फ़ायदा आपका क्या है कि आपने एक तीर से दो निशाना किया। क्यों? क्योंकि आप एक्स वाई जेड की वैल्यू भी निकाल लिया और कंसिस्टेंट इनकंसिस्टेंट भी निकाल रहे हो, आप नो सोल्यूशन भी निकाल, यहाँ पर देखिए कितनी चीज़ें आप निकाल ले रहे हो, आप यहाँ पर कंसिस्टेंट भी निकाल रहे हो, इनकंसिस्टेंट भी निकाल ले रहे हो, ठीक है। इसी से आपको जो है देखिए नो सोल्यूशन भी निकल रहा है, इनफाइनाइट सोल्यूशन भी निकल रहा है और यूनिक सोल्यूशन भी निकल रहा है। तो ये सब चीज़ें हैं, अगर समझ में आ गया है तो चैनल को फिर से आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें और बेल आइकन के बटन को अवश्य दबा दें। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो हम आपको बताते हैं। और अब आइए जो है इसी क्वेश्चन को आगे बढ़ाते हुए, इसी टॉपिक को आगे बढ़ाते हुए ये नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, ये लिखा हुआ है, ठीक है स्टूडेंट, और इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, देखते हैं किस प्रकार से सॉल्व होगा। तो देखिए सबसे बेहतरीन क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो इसी का देखिए फर्स्ट का ये थ, मतलब थर्ड पार्ट है। तो स्टूडेंट यहाँ पर सबसे पहले क्या लिखेंगे, यहाँ पर यहाँ लिखेंगे, ठीक है, given system, given system of equation is equivalent to to single single matrix equation. तो चलिए सिंगल matrix इक्वेशन में स्टूडेंट इसको क्या करते हैं, कन्वर्ट करते हैं। तो कैसे कन्वर्ट करोगे ध्यान दीजिएगा। देखो x का कोएफिशिएंट फाइव, यहाँ थ्री, यहाँ पर सेवन। अब y का कोएफिशिएंट थ्री, ट्वेंटी सिक्स, टू, यहाँ पर देखिए z का कोएफिशिएंट सेवन, यहाँ टू, यहाँ टेन, और स्टूडेंट ये आपका हुआ, ठीक है। इसके बाद देखिए स्टूडेंट क्या करोगे आप इसको, यहाँ पर देखिए किसमें है, एक्स वाई जेड में, तो यहाँ स्टूडेंट क्या लिखते हो आप, एक्स वाई जेड लिखते हो, और इक्वल में आप क्या लिखते हो, ये लिखते हो फोर नाइन फाइव।
ठीक है, आर इसको किस फॉर्म में है, A X equal to B के फॉर्म में है। तो स्टूडेंट ये आपका, आपने जो है इसको इस रूप में आपने इसको लिख दिया, क्लियर हो गया। यहाँ तक तो आपको खूब अच्छे से आ रहा होगा। अब यहाँ पर आ, क्या निकालेंगे, ठीक है, ऑगमेंट निकालेंगे, ऑगमेंटेड matrix, matrix. तो ऑगमेंटेड matrix क्या होता है स्टूडेंट, आपको मैंने इसके पहले भी बताया है। ऑगमेंटेड matrix में क्या करते हैं स्टूडेंट, कुछ नहीं करते हैं। यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, देखिए ध्यान दीजिएगा, जैसे यहाँ पर पहले ये ए है, ये बी है, तो बस इन्हीं को एक साथ करके लिख लेते हैं, ए यहाँ पर बी लिख दिया, ठीक है, ये बीच में रेशियो है। अब स्टूडेंट देखिए क्या हो जाएगा, ये चीज ए की जगह क्या है, देखिए फाइव थ्री सेवन, यहाँ पर क्या है three twenty six two seven two ten, और ये जो बी वाला रहता है इसी को यहाँ पर क्या करेंगे, इस तरह जो है लगा दिया, जो है रेशियो लगा दिया, और यहाँ पर लिख दिया फोर नाइन फाइव। तो स्टूडेंट इसी को क्या बोलते हैं, बोलिए ऑगमेंटेड matrix बोलते हैं। तो इसी तरीके से स्टूडेंट ए और बी को क्या करना होगा, कंबाइन करके इसे लिखना होगा। पहले चूंकि ये है तो पहले ए लिखा जाएगा, बाद में बी है तो बाद में बी लिख दीजिए। इसमें बहुत ज़्यादा सोचना समझना नहीं होता है, बहुत आसान आपको लग भी रहा होगा कि बहुत ईजी चीज़ पढ़ा रहे हैं सर जी, ठीक है। तो अब स्टूडेंट इसके बाद क्या करते हैं, हम इसको एकलन फॉर्म में बनाने का प्रयत्न करते हैं। किसमें, एकलन फॉर्म में, ठीक है। तो एकलन फॉर्म क्या होता है, देखिए स्टूडेंट एकलन फॉर्म मैंने आपको पहले ही बता दिया हूँ, ठीक है, बात समझिएगा। मैं क्या करूंगा, इसको एकलन फॉर्म जो है बनाऊंगा। तो इसके लिए सबसे पहला हम ट्रांस ट्रांसमिशन क्या लगाएंगे स्टूडेंट, देखिए यहाँ पर तो हमारा क्या होना चाहिए, देखिए यहाँ पर देखिए क्या है, अगर मैं देख रहा हूँ तो थ्री बाई थ्री रो है, ये फर्स्ट कॉलम है। तो मैंने बताया कि यहाँ वाला जो matrix, यहाँ वाला जो नंबर है वो लीडिंग नंबर होता है, यहाँ पर वन होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर तो वन है ही नहीं। तो स्टूडेंट सबसे पहले तो हम इसी इसी को वन बनाने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ लिखेंगे हम स्टूडेंट क्या, आर वन में ही काम करेंगे सबसे पहले, तो आर वन यहाँ भी लिखना पड़ेगा। अब स्टूडेंट ये वन कब हो सकता है, जब इसमें से किसको सब्ट्रैक्ट कर दें, are to को, लेकिन टू से मल्टीप्लाई करके, मतलब इसमें are to को सब्ट्रैक्ट कर दिया टू से मल्टीप्लाई करके। तो स्टूडेंट ये देखिए क्या बनेगा, आप ध्यान दीजिएगा, देखिए तब ये क्या बन जाएगा। तो स्टूडेंट देखिए ध्यान दीजिएगा, ये इक्विवेलेंट है इसके, ठीक अगला वाला। तो यहाँ पर काम किसमें हो रहा है भाई, देखिए इसमें आप क्या कर रहे हो, इस वाले में टू से मल्टीप्लाई कर रहे हो, तो जब टू से मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ क्या आएगा, थ्री टू जा सिक्स, और इसमें टू से करोगे तो टू सिक्स जा ट्वेल्व और टू टू जा फोर वन फाइव, फिफ्टी टू आ गया, ठीक है। इसमें टू से करोगे तो ये फोर होगा और ये आ जाएगा एटीन आएगा, टू नाइन जा एटीन। अब स्टूडेंट क्या होगा, पहले से देखिए पहला सब्ट्रैक्ट होगा तो फाइव से सिक्स सब्ट्रैक्ट होगा स्टूडेंट, तो माइनस का वन आ जाएगा और वन बन गया। देखिए दूसरी चीज़, अब इसमें से थ्री से इसको सब्ट्रैक्ट करोगे फिफ्टी टू को, तो स्टूडेंट माइनस का फोर्टी नाइन आ जाएगा। भाई आप सब्ट्रैक्ट करके देख लो, फिफ्टी टू और में से थ्री सब्ट्रैक्ट कर दो, तो वैसे सब्ट्रैक्ट होना है थ्री से फिफ्टी टू, लेकिन चूंकि ये छोटा ये बड़ा है तो छोटे में से बड़ा नहीं सब्ट्रैक्ट होगा, तो फिर बड़े से छोटा सब्ट्रैक्ट कर दोगे और जो बड़े का साइन होगा वो लिख दोगे। तो देखिए यहाँ पर बड़ा कौन है बताओ, थ्री से आपको सब्ट्रैक्ट करना है। देखिए आपको वैसे तो थ्री से फिफ्टी टू सब्ट्रैक्ट करना है, लेकिन थ्री से फिफ्टी टू नहीं जाएगा, तो फिफ्टी टू से थ्री सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ। तो देखिए तो एक वन कैरी लिया, ट्वेल्व हो गया, तो कितना बचेगा, ठीक है यहाँ पर ध्यान दीजिए नाइन बचेगा, ठीक है यहाँ बचा फोर, तो ये देखिए माइनस ये आ जाएगा फोर्टी नाइन। अब इसके सामने माइनस लगा दिया तो स्टूडेंट ये हो गया। आप देखिए सेवन से फोर जाएगा स्टूडेंट, तो यहाँ पर बचेगा थ्री, और यहाँ पर देखिए क्या बच रहा है, इसमें से ये जाएगा फोर से तीन, तो माइनस का फोर्टीन बचेगा। चलिए यहाँ तक तो समझ में आ गया, बाकी किसी में कोई वर्क नहीं हुआ है तो इसको मैं मिटा दे रहा हूँ। तो स्टूडेंट आप यहाँ पर क्या लिखोगे बाकी में, बाकी जगह तो आप यही लिखोगे थ्री, यहाँ ट्वेंटी सिक्स, यहाँ पर टू लिखोगे और रेशियो है यहाँ नाइन लिखा है। अब यहाँ पर देखिए स्टूडेंट क्या है, सेवन है, यहाँ टू लिखा गया, यहाँ टेन है, यहाँ रेशियो बना है, यहाँ फाइव लिखा है। तो देखिए स्टूडेंट यहाँ तक तो मैंने कर दिया। अब स्टूडेंट क्या करना होता है, अब हमारा काम होता है कि इसको जीरो बनाना, इसको जीरो। मैं सभी वीडियो में बता रहा हूँ ये चीज़, ठीक है। तो अब आप क्या करोगे, आपका काम जो होगा वो क्या होगा, आप इसमें जो है काम करोगे are to में, तो यहाँ लिखोगे are to और are to यहाँ भी लिखना पड़ेगा, अब प्लस करोगे इसको, किसको, आर वन को, लेकिन थ्री से मल्टीप्लाई करके। क्यों? क्योंकि आर वन में थ्री से, वन में थ्री से मल्टीप्लाई करोगे माइनस थ्री होगा, और यहाँ प्लस थ्री है, दोनों को जोड़ोगे तो प्लस थ्री माइनस थ्री आपका जीरो हो जाएगा। और किसमें काम करोगे, इसमें करोगे, ठीक है, आर थ्री में। तो बच्चा आपको आर थ्री यहाँ भी लिखना पड़ेगा और प्लस करोगे, इसमें किससे मल्टीप्लाई करोगे, सेवन से मल्टीप्लाई करके, तो सेवन are one हो गया। तो इस यहाँ पर बच्चों आप यहाँ तक काम कर लोगे। चलिए ठीक है, यहाँ तक तो अच्छे से आपके माइंड में आ गया है बात। अब देखिए स्टूडेंट यहाँ पर करेंगे क्या हम लोग, देखिए ध्यान दीजिएगा। सबसे पहला काम है कि हम काम किस में कर रहे हैं, हम काम तो कर रहे हैं इसमें are to में और आर थ्री में। तो आर वन को ऐसे लिख दीजिए वन, यहाँ फोर्टी नाइन है, यहाँ थ्री लिखा है और यहाँ पर रेशियो है, यहाँ माइनस का फोर्टीन है, लिख दिया ना इसको। आप स्टूडेंट क्या करेंगे, अब इसमें पहले थ्री से मल्टीप्लाई करना है और उसके बाद are to में क्या करना पड़ेगा, are to के लिए पहले are to में थ्री आर वन जोड़ना है, जो आएगा उसको are to वाली लाइन में लिख देना है। बात समझे कि नहीं समझे? कहने का मतलब क्या है कि पहले आर वन में थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं और उसके बाद are to में जोड़ दीजिए, जो आए उसको कहाँ लिखोगे, are to वाली लाइन, मतलब बीच वाली लाइन में, ठीक है। तो चलिए मल्टीप्लाई पहले आर वन में किससे कर देते हैं, थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो यहाँ पर स्टूडेंट थ्री से जब करोगे तो देखिए थ्री वन जा थ्री, तो माइनस थ्री हो गया। थ्री से करोगे थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन और थ्री फोर जा ट्वेल्व, ट्वेल्व और टू कैरी फोर्टीन हो गया, तो माइनस वन फोर्टी सेवन हो गया, ठीक है। अगर आप हिंदी मीडियम के हो तो सुन लीजिए, तीन नौ सत्ताईस, ठीक है, हासिल आया दो, और तीन चौक बारह, बारह और दो हासिल दो चौदह, ठीक है। अब आगे देखिए यहाँ पर, यहाँ पर क्या लिखा है देखिए, ये रेशियो है नहीं, थर्टी वन समझ लो, ठीक है। इसमें किससे कर रहे हो, थ्री से, तो थ्री थ्री जा ये हो जाएगा नाइन, और इसमें करोगे तो माइनस का फोर्टी टू आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए हो गया यहाँ तक। अब चलिए जोड़ा जाए इसको, तो देखिए थ्री में माइनस थ्री जुड़ेगा तो जीरो आएगा, और इसमें इसको जोड़ दीजिए तो भाई देखिए ट्वेंटी सिक्स से वन फोर्टी सेवन तो सब्ट्रैक्ट होगा नहीं, तो आप क्या करोगे, आप उल्टा इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करोगे, तो देखिए सेवन से सिक्स जाएगा तो यहाँ वन बचेगा, और यहाँ बचा कितना, यहाँ सेवन है, वो फोर है, फोर से अगर टू जाएगा तो यहाँ पर क्या बचेगा, टू बचेगा, ठीक है। और यहाँ पर वन ही है तो माइनस लिखा जाएगा क्योंकि बड़ी साइन आपकी माइनस में है, इसको मिटा देता हूँ इतना। और स्टूडेंट इन दोनों को जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा इलेवन, और इन दोनों को अगर स्टूडेंट जोड़ेंगे तो देखिए क्या आता है, इसको मिटा दे रहा हूँ, ठीक है। यहाँ जोड़िए तो इसमें से ये सब्ट्रैक्ट होगा, तो स्टूडेंट क्या होगा इसमें बताइए भाई, नाइन से फोर्टी टू तो जाएगा नहीं, तो फोर्टी टू से नाइन को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो फोर्टी टू से नाइन जाएगा तो देखिए नौ तीन बारह, तो यहाँ तीन बचा, ठीक है, और यहाँ पर कितना बचा, यहाँ भी तीन, तो माइनस थर्टी थ्री आ गया। तो स्टूडेंट यहाँ तक तो बात एकदम अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए ठीक है, अब स्टूडेंट काम किसमें होगा, अब काम होगा आर थ्री में होगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए ध्यान दीजिएगा, इसमें भी फिर से वही काम करेंगे, पहले सेवन से चलो आर वन मल्टीप्लाई कर लो, तो क्या हो जाएगा, ये इधर लिख देता हूँ वन, देखिए माइनस का वन सेवन वन जा माइनस सेवन, और एमा सात से कर दो तो देखिए सेवन नाइन जा, ठीक है, सिक्सटी थ्री, और हिंदी मीडियम को तो देखिए सेवन सात नौ तिरसठ, ठीक है, हासिल छः आ गया, और सात चौक अट्ठाईस, ठीक, तो अट्ठाईस हो गया, तो ये कितना हुआ आठ चार। अब आगे बढ़ जाते हैं, इसमें करेंगे थ्री में, तो थ्री सेवन जा सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन हो गया, और इसको कर दे रहा हूँ, देखिए इससे कर रहा हूँ सेवन से फोर्टीन में कर रहा हूँ, तो अगर टेबल भी ना दो तो इसे कर लीजिए, वन वन वर्ड कर लीजिए, ठीक है भाई। देखिए सेवन फोर जा कितना आएगा ट्वेंटी एट, और सेवन वन जा सेवन, सेवन टू कितना हो जाएगा नाइन हो जाएगा, वो भी माइनस में। तो देखिए ये हो गया, तो अब अगर आता हो तो फोर्टीन सेवन जा नाइन्टी एट होता है, ठीक है। तो चलिए यहाँ तक तो क्लियर हो गया। अब इसको क्या करते हैं, चलिए सब्ट्रैक्ट करते हैं, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। अब देखिए इसके साथ इसको ऐड करेंगे तो सेवन से सेवन जाएगा, देखिए इन दोनों को ऐड करना है तो जीरो हो गया, इसको ऐड करिए स्टूडेंट कितना आ जाएगा भाई, टू में ऐड करेंगे माइनस तो आ जाएगा माइनस थ्री फोर, भाई देखिए आप इसको जोड़ लीजिए तो फोर्टी वन आ जाएगा यहाँ पर स्टूडेंट, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं है। अब इसके बाद देखिए स्टूडेंट यहाँ पर देखिए इसमें से इसको कर दीजिए तो यहाँ स्टूडेंट आ जाएगा कितना इलेवन बज जाए, भाई जोड़ रहा हूँ ना इसको, तो जोड़ेंगे तो ये थर्टी वन हो जाएगा, और स्टूडेंट इसमें देख ले रहा हूँ क्या होता है ये, तो इसमें आ जाएगा माइनस नाइन्टी थ्री आ गया कि नहीं। तो चलिए यहाँ पर हो गया और रेशियो यहाँ पर लगा देता हूँ। तो स्टूडेंट ये छोटी छोटी बातें, इसको मल्टीप्लाई वगैरह अच्छे से ध्यान रखना है आपको, ठीक है, ताकि कहीं भी कोई मिस्टेक ना होने पाए। तो स्टूडेंट चलो यहाँ तक तो एकदम क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। अब स्टूडेंट इसके बाद देखिए क्या होगा भाई, इसके इक्विवेलेंट ये है। अब स्टूडेंट इसके बाद आप क्या करोगे, यहाँ पर देखिए इस लाइन में इलेवन से डिवाइड जा रहा है, तो आर टू में स्टूडेंट मैं क्या कर रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा, इसको माइनस इलेवन से डिवाइड कर दे रहा हूँ, माइनस किसमें R two divided by minus eleven. और स्टूडेंट क्या रखा रहा हूँ इसमें आर थ्री में, आर थ्री में थर्टी वन से डिवाइड कर रहा हूँ, तो यहाँ भी आर थ्री लिखेंगे और यहाँ माइनस थर्टी वन। तो स्टूडेंट अभी देखिए ये क्या होगा, ये किसके इक्विवेलेंट होगा, ये इसके होगा। देखिए यहाँ क्या लिखोगे, इसमें तो कुछ करना नहीं है, तो लिख दीजिए one minus forty nine three, और यहाँ पर देखिए क्या आएगा स्टूडेंट, यहाँ पर आपका आ गया माइनस का फोर्टीन, ठीक है। दूसरी बात यहाँ पर समझने की है, इसको जब डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, यहाँ जीरो, इसको करेंगे इलेवन से तो आ जाएगा इलेवन आएगा, ठीक है, इसको करेंगे तो माइनस का वन आएगा। और स्टूडेंट यहाँ पर इलेवन थ्री जा तो प्लस का थ्री आ जाएगा, भाई डिवाइड कर रहे हो ना इसमें। अब स्टूडेंट चलिए इतना काम हो गया। अब इसको डिवाइड करिए थर्टी वन से तो यहाँ जीरो आएगा, यहाँ पर कितना आएगा स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर आपका क्या बचेगा माइनस का, ध्यान दीजिए माइनस माइनस प्लस, तो मतलब यहाँ पर बचेगा आपका थर्टी वन से ले जाएंगे थर्टी वन, वन जा थर्टी वन, थर्टी वन मतलब इलेवन आ जाएगा। यहाँ पर क्या आ जाएगा माइनस का वन आ जाएगा, इसमें कितना आ जाएगा स्टूडेंट थ्री आ जाएगा। तो चलिए स्टूडेंट यहाँ तक तो क्लियर हो गया। अब स्टूडेंट यहाँ पर एक काम कर रहे हैं, ये मैं देख रहा हूँ कि आर थ्री में ये और ये दोनों बराबर हैं, तो मैं क्या करूँगा आर थ्री यहाँ लिखूंगा, यहाँ भी आर थ्री लिखूंगा, उसमें से किसको सब्ट्रैक्ट कर दूँ आर टू को। तो स्टूडेंट जब आर टू सब्ट्रैक्ट हो जाएगा तो आपका काम कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए आपका बचेगा क्या, देखिए इक्विवेलेंट हो गया। और यहाँ पर देखिए ध्यान दीजिएगा, इससे तो कोई मतलब नहीं, minus one minus forty nine, यहाँ थ्री है आपका, और यहाँ पर स्टूडेंट क्या लिखा है, यहाँ माइनस का फोर्टीन है, और यहाँ पर क्या लिखा है जीरो इलेवन माइनस का वन, और यहाँ पर स्टूडेंट क्या लिखा है थ्री लिखा है, ठीक है। और एक काम करिए, इसमें से देखिए अब आर थ्री पहुंचे तो आर थ्री में से are to subtract करो तो जीरो जीरो जाएगा, जीरो हो गया, इलेवन से इलेवन जाएगा जीरो हो जाएगा, माइनस वन से माइनस वन जाएगा जीरो हो जाएगा, और ये थ्री थ्री जाएगा तो ये भी स्टूडेंट जीरो हो गया। तो स्टूडेंट यहाँ पर देखिएगा आप rank of A B, A B का जो रैंक है स्टूडेंट क्या हो रहा है भाई, देखिए ये रो पूरी तरीके से जीरो हो गया, तो टू रो ऐसे हैं जो क्या है, नॉन जीरो रो हैं। तो स्टूडेंट क्या होगा, इसमें रैंक ऑफ ए बी जो होगा वो क्या होगा स्टूडेंट, टू होगा। और बात करूं अगर ए की बात करूं तो स्टूडेंट देखिए ए वाला कितना होगा, अगर मैं इसको यहां पर क्या करूं, इसको यहां से दब थोड़ा सा इसके कर दूं तो स्टूडेंट क्या आएगा, देखिए ये आपका है ना, यही तो ए है भाई। देखिए आप इसी को तो अलग से लगा है बी वाले, तो बी वाले पोर्शन को यहाँ पर मैंने ढक दिया तो स्टूडेंट क्या आया, ठीक है, ये इतने बच्चा ये पोर्शन आपका ए का पोर्शन है। तो देखिए स्टूडेंट ये पूरा रो आपका जीरो है, तो इसका मतलब टू नॉन जीरो रो इसमें भी है, तो इसमें भी रैंक क्या होगा स्टूडेंट, इसमें टू रैंक हो गया। तो यहां पर देखिए स्टूडेंट क्या है, हेयर हेयर, ठीक है, रैंक ऑफ रैंक ऑफ इसका ए बी का ये स्टूडेंट टू है, और रैंक ऑफ किसका ए का ये भी टू है स्टूडेंट। और यहां पर एक चीज और है, number of unknown, number of क्या चीज, नंबर ऑफ अननोन, अननोन, ठीक है, एन बराबर कितना है स्टूडेंट, देखिए चूंकि यहां पर थ्री हो गया, क्यों थ्री होगा, क्योंकि यहां पर लेटर कौन कौन से हैं, देखिए एक्स वाई जेड है, that is what number of unknown. Clear हो गया नहीं हो गया। तो स्टूडेंट देखिए ये बन गया, इसका मतलब क्या है, इसका तीन चीज मतलब है। तो यहां पर देखिए स्टूडेंट क्या हो गया, यहां पर ये पहली बात तो क्या हो जाएगा, कंसिस्टेंट हो जाएगा, ठीक है। तो लिखेंगे given system of equation is consistent, ठीक है, कंसिस्टेंट है। और क्या होगा बोलिए, इसमें इनफाइनाइट सॉल्यूशन हो जाएगा, एंड इनफाइनाइट, इनफाइनाइट सॉल्यूशन। तो स्टूडेंट यहां पर क्या आएगा, इनफाइनाइट सॉल्यूशन, नहीं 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 नहीं, इनफाइनाइट, हाँ इनफाइनाइट ही सॉल्यूशन होगा। क्यों होगा इनफाइनाइट सॉल्यूशन, क्योंकि हमारा ये वाला देखिए ये वाला ऑप्शन को सेटिस्फाइड कर रहा है। देखिए दोनों बराबर हैं लेकिन एन से छोटे हैं, तो देखिए स्टूडेंट ये दोनों बराबर हो गए और एन से क्या हो गए, ये छोटे हो गए, तो हो गए नहीं हो गए, तो हमारा ये वाला ऑप्शन को जो है क्या कर रहा है, सेटिस्फाइड हो रहा है, तो इनफाइनाइट सोल्यूशन ही होगा। तो चलिए यहाँ तक समझ में आ गया। अब कभी भी इनफाइनाइट सोल्यूशन आवे तो स्टूडेंट आपको करना क्या है, यहाँ पर हमेशा हमेशा आपको क्या करोगे, पहले आप इसको लिख लो, उसके बाद आप सोचिए फिर इसमें आप क्या लिखोगे, ठीक है। इसलिए इसे क्या लिखा जा सकता है बताओ, minus x minus forty nine y plus three z equal to minus का फोर्टीन। दूसरा क्वेश्चन क्या बना स्टूडेंट, देखिए अब इलेवन वाई है क्योंकि एक्स तो जीरो हो चुका है, और माइनस जेड और इक्वल में क्या होगा, थ्री होगा। तो स्टूडेंट यहाँ पर वन नंबर है, ये टू नंबर है। स्टूडेंट आप यहाँ पर करना क्या होता है, ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, अब यहाँ पर क्या होगा, अब स्टूडेंट एक काम करेंगे यहाँ पर, जब कभी भी आपको याद रखिएगा, इस बात को एकदम इस दिमाग में बैठा लीजिए, जब कभी भी आपको क्या मिलेगा, इनफाइनाइट सॉल्यूशन, तब आप किन्हीं एक को आपको क्या करना पड़ेगा, आपको कुछ कंसीडर करना पड़ेगा, आपको कुछ ना कुछ मानना पड़ेगा। तो जैसे हम यहाँ पर मानने जा रहे हैं अब, तो लेट किया स्टूडेंट, देखिए लेट करेंगे, लेट करेंगे जेड इक्वल टू मैंने सी मान लिया, क्या मान लिया स्टूडेंट, सी मान लिया। अब चलो सी रखो, तो फ्रॉम यहाँ टू लिया और टू में सी रखेंगे तो क्या आएगा, y eleven y minus c की जगह इस जेड की जगह सी रखा इक्वल टू थ्री। अब इसको उधर ले जाओ तो क्या आ जाएगा आपका स्टूडेंट आ जाएगा इलेवन वाई इक्वल टू क्या आ जाएगा, थ्री प्लस सी हो गया, तो वाई इक्वल टू कितना आ जाएगा, थ्री और प्लस सी है, इसके भी अपान इलेवन हो जाएगा, इसके भी अपान। तो स्टूडेंट एक आंसर आपका निकल आया। देखिए आपका एक आंसर क्या, दो आंसर, एक तो आपको मानने पड़ेगा, चाहे आप एक्स को मान लो, चाहे वाई को मानो, चाहे जेड को मानो, ठीक है। तो आपने क्या किया, आपने इसको मान लिया। चलिए दूसरी बात यहाँ पर समझिएगा, दूसरी चीज आप क्या समझोगे, अब उठाओगे from one, from one, one number लो और बाकी को क्या करो, इसको इधर लेके चले आओ। तो जब इधर लाओगे स्टूडेंट तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, देखिए ध्यान दीजिएगा, तो आपका क्या आएगा, एक्स को उधर ले जाओ, फोर्टीन को इधर लाओ, तो माइनस का देखिए क्या आ जाएगा, माइनस का फोर्टी नाइन वाई प्लस का थ्री जेड और प्लस का फोर्टीन इक्वल टू यहाँ पर एक्स हो गया, माने इधर माइनस से था उधर गया प्लस का हो गया, और जो माइनस वाला था इधर आया प्लस का हो गया। अब स्टूडेंट देखिए क्या होगा, ये फोर्टी नाइन तो है ही है, और वाई की वैल्यू देखिए स्टूडेंट क्या लिखा है, थ्री अपॉन इलेवन लिखा है, प्लस सी अपॉन इलेवन लिखा है स्टूडेंट। उसके बाद देखिए स्टूडेंट यहाँ पर क्या लिखा है, ठीक है, ये किसकी वैल्यू है, केवल y की वैल्यू है, और यहाँ पर लिखा है प्लस थ्री जेड लिखा है और प्लस का फोर्टीन इक्वल टू एक्स लिखा है, ठीक है स्टूडेंट। तो चलिए यहाँ तक तो एकदम अच्छे से आ गया है। अब एक काम करते हैं, यहाँ से एक लाइन खींच लेते हैं और उसी से आगे बढ़ते हुए चले जाएंगे, नहीं तो जगह कम पड़ जाएगा हो सकता है। तो स्टूडेंट यहाँ पर हम लोग करेंगे क्या, अब x बराबर क्या लिखेंगे, x इक्वल। तो स्टूडेंट पहले हम इसको ब्रैकेट को आप करेंगे, तो अब इसका थ्री से इसमें पहले एक काम करते हैं, मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ठीक है। तो थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, देखिए क्या आ जाएगा, थ्री नाइन जा, यहाँ पर यहाँ लिख देता हूँ, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, ठीक है, ट्वेंटी सेवन के सेवन, और थ्री फोर जा ट्वेल्व, ट्वेल्व और कितना आ जाएगा टू फोर्टीन, तो यहाँ वन फोर्टी सेवन आ गया माइनस का, और अपान में कितना है इलेवन है। चलिए यहाँ तक हो गया। अब स्टूडेंट इससे जो है मल्टीप्लाई इसमें करोगे, सी में, भाई सेकंड वाले में करोगे ना इसका, तो क्या आ जाएगा माइनस Forty nine c upon eleven हो गया। अब स्टूडेंट चलिए इतना तो काम यहाँ तक मैंने कर लिया। यहाँ पर थ्री जेड लिखा है और जेड को मैंने सी माना है, तो यहाँ पर स्टूडेंट क्या आ जाएगा, यहाँ हो जाएगा थ्री सी और प्लस का फोर्टीन है। अब स्टूडेंट इसी को हमको क्या करना है, सॉल्व करना है। तो स्टूडेंट यहाँ पर हम लोग करेंगे क्या, अब चलिए इसको सी को सी की जगह लिखिए, उसको उसकी जगह, ठीक है, one forty seven upon eleven plus fourteen लिख दिया और यहाँ लिख दिया थ्री सी माइनस कितना forty nine c upon eleven. अब स्टूडेंट चलो इसको सॉल्व करते हैं, देखते हैं क्या आता है, ठीक है। तो स्टूडेंट यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, फोर इसे करिए तो माइनस का वन फोर्टी सेवन है, तो फोर्टीन वन जा फोर्टीन और फोर्टीन वन जा फोर्टीन वन फिफ्टीन, इतना आ गया, और पूरे के अपान इलेवन। और स्टूडेंट इसको करें इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री और minus forty nine c upon eleven. अब स्टूडेंट वहाँ पर जगह नहीं तो यहाँ लिख दे रहा हूँ, नीचे लिख दे रहा हूँ, ठीक है। यहाँ x बराबर क्या आ जाएगा, देखिए आप देखिए इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करना है, तो अब देखिए इसमें से जाएगा तो कितना बचेगा, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। फिर से एक बार चाहो तो आप देख सकते हो, चलिए बहरहाल आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो अब क्या करोगे, यहाँ पर फोर्टीन है तो वन कैरी लेगा, हो जाएगा सेवन, ठीक है। तो आ जाएगा भाई देखिए सेवन, सेवन बचेगा ना इसमें, तो सेवन अपॉन इलेवन आ गया। और यहाँ पर देखिए स्टूडेंट क्या होगा, छो अब यहाँ पर सी था, सी भूल गए हो लिखने के लिए, तो यहाँ पर क्या होगा थर्टी थ्री सी, यहाँ लिख दे रहा हूँ thirty three c minus forty nine. तो स्टूडेंट क्या करोगे भाई, फोर्टी नाइन, थर्टी थ्री से फोर्टी नाइन तो जाएगा नहीं, तो उल्टा आपको करना पड़ेगा, फोर्टी नाइन से थर्टी थ्री, तो नाइन से थ्री जाएगा तो कितना बचेगा, नाइन से थ्री जाएगा तो सिक्स बचेगा, और फोर से अगर देखिए वन थ्री जाएगा तो वन बचेगा, और यहाँ सी है ही है और अपान में इलेवन है। तो इस प्रकार से स्टूडेंट यहाँ पर देखिए क्या आ गया, हेयर there for, there for, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू जो है गया seven upon eleven minus sixteen upon eleven c आ गया। वाई की वैल्यू स्टूडेंट देखिए क्या आ रहा है, three upon eleven plus c upon eleven आ गया, और जेड बराबर स्टूडेंट सी आ गया। तो देखिए स्टूडेंट मैंने पूरी सोल्यूशन आपको कर दिया, ठीक है। और अगर ये सही से समझ में आ गया हो तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें और बेल आइकन की बटन को अवश्य दबा दें। दूसरी चीज़, एक चीज़ और भी बताता हूँ स्टूडेंट, जैसे आपके माइंड में आ रहा हो सर कैसे समझें कि इनफाइनाइट सोल्यूशन है, तो मैं कह रहा हूँ आप जो है आप इसमें जैसे सी की जगह जीरो रख दो, क्या रख दो, सी की जगह जीरो, तो सी की जगह जब जीरो रखोगे तो यहाँ सी की जगह जीरो होगा, इसमें भी सी, तो एक्स की वैल्यू क्या बनेगा सेवन अपान इलेवन, वाई की वैल्यू थ्री अपान इलेवन और सी की वैल्यू जीरो। आप ये वैल्यू उठा करके कहाँ रख दो, किसी में भी रख दो, इक्वेशन क्या करेगा वो, वो वैल्यू इक्वेशन को सेटिस्फाइड कर देगा, ठीक है। चलिए जीरो तो कर दिया, आप वन रख दो सी की जगह स्टूडेंट इसमें, तो वन रखोगे तो फिर ये तो जेड बराबर वन हो गया, इसमें वन रख करके सॉल्व कर लीजिए, एक्स वाले में भी वन रख रख के सॉल्व कर लीजिए, जो एक्स की वैल्यू आएगी, जो वाई की वैल्यू, जो जेड की वैल्यू आएगी, उसको भी रखोगे स्टूडेंट इसमें तो वो भी क्या करेगा, इसको सेटिस्फाइड करेगा। इसी तरीके से स्टूडेंट आप इन्फानाइट तक नंबर रख करके आप चेक कर लीजिए, देखिए सभी पे क्या करेगा ये, बोलिए ये इसको सेटिस्फाइड करेगा। इसलिए इसका जो सोल्यूशन होगा वो इन्फिनिटी सोल्यूशन होता है, यही कारण है, दूसरा कोई कारण नहीं है। तो उम्मीद कर रहा हूँ ये बात अच्छे से समझ में आ गई है, और अगर समझ में आ गया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें और बेल आइकन के बटन को जरूर से जरूर दबा दें। Thank you.